दोस्तों इस वीडियो में आज हम सीखेंगे बिल्कुल बारीकी से Atal Pension Yojana App को चलाना। दोस्तों Atal Pension Yojana App को बिल्कुल सही तरीके से चलाने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और सर्च बार में आपको टाइप कर देना है Atal Pension Yojana App. आपको ये लिखकर सर्च कर देना है। जैसे ही आप लिखकर सर्च करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर A P Y and N P S lite by protein. आपको दोस्तों यहाँ पर इंस्टॉल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है तो हमारे में ओपन का ऑप्शन मिल रहा है, आपके में ये इंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपके मोबाइल फ़ोन में ये देखने को मिल जाएगा कुछ इस तरीके से Atal Pension Yojana. आपको दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करोगे तो दोस्तों ये ओपन हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो ओपन हो गया है। दोस्तों यहाँ पर प्रेन नंबर मांगा जा रहा है, तो हमें जो है प्रेन नंबर पता है नहीं, तो आपको क्या करना होगा, प्रेन सर्च पर क्लिक करना है। प्रेन सर्च पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, सब्सक्राइबर्स नेम, मतलब कि आपको दोस्तों यहाँ पर अपना नाम डाल देना है जो आपके बैंक अकाउंट में डला हुआ हो। बिल्कुल आपको बिल्कुल वैसा ही नाम जो है सेम टू सेम यहाँ पर नाम डाल देना है। नाम डालने के बाद आपको यहाँ पर जो है अपना बैंक अकाउंट नंबर जो आपको डाल देना है। बैंक अकाउंट नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पर अपना डेट डालना है, कितनी डेट थी, जैसे दस तारीख थी यहाँ पर, जैसे बारहवां महीना था यहाँ पर दो हज़ार तीन थी। कुछ इस तरीके से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ टाइप कर देनी है। फिर यहाँ पे कैलकुलेटेड नाइन माइनस थ्री, नौ में से तीन या सिक्स होता, फिर आपको सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने आएगा पीडीएफ डाउनलोड। दोस्तों आपको इसका ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक कर दोगे तो जो पीडीएफ है वो आपके मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगी। आप लोग देख सकते हो e PRAN search, e PRAN search PDF. तो दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको पीडीएफ देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर आपको दोस्तों अपना इस तरीके से प्रेन नंबर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों प्रेन नंबर देखने को यहाँ पर मिलेगा और आपका यहाँ पर जो है कौन सी बैंक से आपका जो Atal Pension Yojana चालू है, कितना उसका अकाउंट है, सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आप इस पीडीएफ में दोस्तों सब कुछ पढ़ सकते हो। अब हमें दोस्तों अपना प्रेन नंबर पता लग गया। अब हम वापस आएंगे। वापस आने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से अपना प्रेन नंबर डाल देना है। तो हम यहाँ से प्रेन नंबर को डाल देते हैं। आप देख सकते हो हमने यहाँ पर प्रेन नंबर डाल दिया है। प्रेन नंबर डालने के बाद लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा जो आपके बैंक अकाउंट से लिंक होगा। आप लोग देख सकते हो ओटीपी आ गई है। उस ओटीपी को दोस्तों आपको यहाँ पर डाल देना है। ओटीपी को आपको यहाँ पर डालने के बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। टोटल होल्डिंग एज ऑन अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस आपको रुपए देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हो एसेट एलोकेशन देखने को मिल जाएगा, सब कुछ होल्डिंग देखने को मिल जाएगी, जैसे हमारी यहाँ पर दिख रही है। अमाउंट इन ट्रांजिट मतलब कितना अमाउंट ट्रांसफ़र किया गया, यहाँ पर अभी जीरो दिखा रहा है, मेरा कुछ हुआ नहीं अभी, इसलिए यहाँ पर आपको पूरा स्टेटमेंट देखने को मिल जाएगा, कितने यूनिट है, अमाउंट रुपए देखने को मिल जाएगा, अमाउंट यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से। अब आपको क्या करना है, हम आपको बता दें बिल्कुल सही तरीके से। अब आपको यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करना है। थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद आपको welcome देखने को मिल जाएगा और आपको अपना नाम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। एक यहाँ पर होम का ऑप्शन है, जैसे आप होम पर करोगे तो पूरा पेज यही आपको देखने को मिल जाएगा। आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हो यहाँ पर। तो मैं इसे अभी डाउनलोड नहीं करूँगा, ऐसे मैं कैंसिल कर देता हूँ। कैंसिल यहाँ से बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद क्या करूँगा, थ्री लाइन पर क्लिक करूँगा। यहाँ पर होम था, जैसे हमने होम पर क्लिक किया तो कुछ इस तरीके से आ गया। आप इस पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हो। तो अभी हम डाउनलोड नहीं करना है तो थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे, अकाउंट डिटेल पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप अकाउंट डिटेल पर क्लिक करोगे तो आपकी पूरी अकाउंट डिटेल यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। जैसे आपका नाम देखने को मिल जाएगा, आपका पता यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, आपकी ईमेल आईडी देखने को मिल जाएगी, आपका मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा, स्टेटस आपका देखने को मिल जाएगा, एक्टिव है, प्रेन नंबर देखने को मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर देखने को मिल जाएगा, बैंक का नाम देखने को मिल जाएगा, कंट्रीब्यूशन अमाउंट देखने को मिल जाएगा, पेंशन अमाउंट देखने को मिल जाएगा, कंट्रीब्यूशन फ्रिक्वेंसी देखने को आपको यहाँ से मिल जाएगी। तो आपको यदि डाउनलोड करना है, डाउनलोड ई प्राण व्यू पर क्लिक करेंगे, आप इसे डाउनलोड कर लेंगे। तो अभी मुझे डाउनलोड करना है नहीं, तो अभी हम कुछ नहीं करेंगे। फिर है रिसेंट कंट्रीब्यूशन, आप रिसेंट कंट्रीब्यूशन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो आपने रिसेंट अभी दिए होंगे पैसे वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि वो अकाउंट से कट जाते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा है रिसेंट फाइव कंट्रीब्यूशन, आप देख सकते हो डेट ग्यारह जनवरी दो हज़ार चौबीस, टाइप क्रेडिट अमाउंट इतना। फिर यहाँ पर सब कुछ देखने को मिल जाएगा आपको, डेट टाइप अमाउंट देख सकते हो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यदि आपको इसको डाउनलोड करना है तो ये डाउनलोड शायद नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो फिर से हम यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे। फिर है आपका A P Y upgrade and, जैसे ही आप A P Y upgrade and पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर ए पी वाई अपग्रेड और ए पी वाई डाउनग्रेड देखने को मिल जाएगा। जैसे हम ए पी वाई अपग्रेड पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। तो यहाँ से अभी हम इसको कुछ नहीं करेंगे, इसको ऑप्शन को ऐसा ही रहने देंगे। फिर है आधार सीडिंग, जैसे ही आप आधार सीडिंग पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर PRAN number, Aadhaar number, captcha डालकर आप अपनी आधार सीडिंग कर सकते हो। तो इसको हम हटा देंगे यहाँ से। फिर है ई प्राण व्यू, जैसे ही आप ई प्राण व्यू पर क्लिक करेंगे तो do you want download e PRAN, यहाँ से दोस्तों आप ई प्राण की जो है वीडियो, जो स्टेटमेंट है ई प्राण का, जैसे अभी डाउनलोड हुआ था बिल्कुल वैसी पीडीएफ यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। तो अभी हम डाउनलोड नहीं करेंगे, यहाँ पर नो पर क्लिक कर देंगे। नो पर क्लिक करने के बाद फिर थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे। फिर है ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट, जैसे आप ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट पर क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर ईयर, फाइनेंशियल ईयर, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको ईयर के अनुसार देखने को मिल जाएगी। जैसे मुझे दो हज़ार तेईस चौबीस का करना है, इस पर क्लिक करेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे, do you want to download transaction statement, यदि आपको इसको डाउनलोड करना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे तो लोडिंग होगा, लोडिंग होने में थोड़ा यहाँ पर टाइम लगेगा, थोड़ा टाइम लगेगा और आपकी जो है पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। आप लोग देख सकते हो पीडीएफ डाउनलोड हो गई है, यहाँ पर देख सकते हो। आप इसे ओपन भी कर सकते हो। जैसे यहाँ पर हम देखें तो आप देख सकते हो पूरा स्टेटमेंट है जो हमारा यहाँ पर डाउनलोड होकर आ गया है। सब कुछ आपका नाम देखने को मिल जाएगा, आपका पता, आपका mobile number, email ID, status आपका देखने को मिल जाएगा, परसेंटेज देखने को मिल जाएगी, सब कुछ आपको यहाँ पर जो है देखने को मिल जाएगा, आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ से आप किसी भी ईयर की जो है डाउनलोड कर सकते हो अपना स्टेटमेंट। तो यहाँ से हम कैंसिल पर क्लिक करेंगे, थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे, फिर inquiry and grievance, inquiry of grievance पर क्लिक करोगे तो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएगी। यदि आपको कोई भी शिकायत है तो आप यहाँ पर जो है इंक्वायरी कर सकते हो। और यहाँ से ग्रेवारी स्टेट्स एंड व्यू देख सकते हो। अभी हम कुछ यहाँ से करने वाले हैं नहीं। फिर आपको यहाँ पर लॉग आउट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो यहाँ से अभी हम कैंसिल कर देंगे। कैंसिल करने के बाद क्या आएंगे, होम पर आ जाएंगे। होम पर आने के बाद कुछ इस तरीके से आपको यही देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर एक बिंदु देखने को मिलेगा, आर you sure, यहाँ से आप लॉग आउट कर सकते हो, कैंसिल करेंगे। यहाँ पर है फाइनेंशियल ईयर, आप देख सकते हो, तो इसको कैंसिल करेंगे, बैक पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर होम है और होम पर हम लोग हैं ही। यदि आपको इसको भी डाउनलोड करना है तो डाउनलोड ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट पर आप क्लिक करोगे, यहाँ से क्लिक करोगे और जो भी आपका ईयर है वो डाउनलोड कर लोगे फाइनेंशियल की तरह। तो आप देख सकते हो इसी तरीके से जो है आप अपना सब कुछ इसमें जो है चेक कर सकते हो। आपको अपना स्टेटमेंट निकालना है, कब डेट जो है आपकी ओपन हुई वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आप लोग देख सकते हो आपकी Atal Pension Yojana कब चालू हुई और आपने जो अभी अपना स्टेटमेंट डाउनलोड किया है ई प्रैन, उसमें भी आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा। दोस्तों इसी तरीके से जो है आप अपने Atal Pension Yojana App को बिल्कुल सही तरीके से चला सकते हो। अब थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे, लॉग आउट पर क्लिक करेंगे और लॉग आउट कर देंगे। आप देख सकते हो जैसे हम लॉग आउट करेंगे तो लॉग आउट हो जाएगा और आपको यहाँ पर अपना पुराना नंबर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ए पी वाई इन्फॉर्मेशन है, आप लोग देख सकते हो, यहाँ से सब कुछ जो है सीख सकते हो। फिर यहाँ पर ए पी वाई सर्विस, आपकी क्या क्या सर्विस है वो आप यहाँ पर जो है डाउनलोड कर कर इनको पढ़ सकते हो। फिर कॉन्ट्रैक्ट एंड हेल्प डेस्क, जैसे यहाँ पर आपको नंबर देखने को मिलेंगे टोल फ्री, यदि आपको कोई भी जानना है किसी भी जानकारी के बारे में तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। दोस्तों इसी तरीके से जो आप है Atal Pension Yojana App को जो है बिल्कुल सही तरीके से यूज कर सकते हो। यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम, यदि कुछ समझ में नहीं आए तो आप कमेंट कर दीजिएगा।